नारज जी ने भगवान से पूछा बोले प्रभू आपको सन्यासी ज़्यादा अच्छे लगते हैं कि ग्रहस्त भगत अच्छे लगते हैं तो भगवान मुस्कुरा के बोले हमको ग्रहस्त भगत अच्छे लगते हैं तो नारज जी बोले तो फिर हमको भी भ्याव्या कर लेना चाहिए, हम काय को बाबा जी बने घुम रहे हैं, ठाकुर जी यहां हमने परिवार छोड़ दिया, माता पिता पत्नी सब छोड़ दी और आपको अब भी भी वो पसंदे जो पत्नी बच्चों को इड़दे से लगा क बैठें, ठाकुर जी बोले देखो, तुमने सब को छोड़ दिया मेरे लिए, लेकिन वो सब के संग रहते भी मुझे नहीं छोड़ रहा है, इसलिए वो मुझे बहुत दिया, पत्नी का भी ध्यान रख रहा है, बच्चों का भी ध्यान रख रहा है, परिवार में कोई कोई को भी समय दे रहा है, और चिंताएं इतनी बनी रहते हैं, उसके बावजोद भी वो मेरे सामने आ जाता है, वो मेरे से प्रीती कम नहीं करता, मेरे प्रति उसकी प्रीती कम नहीं होती, इसलिए वो मुझे अतित्ती है, आपने सब को छोड़ दिया, एक बस्तू के लिए, य अच्छी बात है, लेकिन सब को समालती हुए भी उसको नहीं चोड़ा, यह वशेश बात है